अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काफ़ी एनर्जी है आज क्लास में, मोटिवेटेड है। motivation के ऊपर हम बात कर रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने कहा कि एक रियल लाइफ हीरो होते हैं और एक motivation होता है, हमको किताबों के ज़रिए मिलता है, जिसको डिवाइन motivation कहते हैं। अभी तो वही नाजिल होकर फरिश्ते हमको आकर बताएंगे नहीं, लेकिन किताब की शक्ल में Quran मजीद हमारे लिए motivation है। पता है आपको, एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। <clears throat> बुज़ुर्ग शख्स से बीमार थे and he was 88 years. अब जब मैं उनसे मिलने गया, चाचा कैसे आप, तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा हूँ। हालांकि कमज़ोर थे, मरीज़ थे, मतलब कोई ऐसी बीमारी नहीं थी कैंसर जैसी, बीमार थे। तो मैंने कहा कि चाचा आप इस उम्र में एकदम, हाँ जल्दी ठीक हो जाऊंगा, बोलते ठीक हो जाऊंगा जल्दी। अब हमको क्या है, इस उम्र में अगर किसी को ज़ईफ़ कमज़ोर देखेगा तो हम क्या सोचते हैं, अल्लाह ताला इसको निजात दे दे, यानी है अल्लाह इसको बेचारे को आज़ाद कर दे, लेकिन वो इंशाअल्लाह ठीक हो जाऊंगा। मुझे पता था कि वो शख्स किताबें बहुत पढ़ता था, Quran बहुत पढ़ता था, और बरसों के बाद जब मैं क़ससुल अंबिया पढ़ने लगा तो उस, मुझे वैसे ही वाक़या नज़र आया और मुझे उम्मीद है कि हमारे उस रिश्तेदार ने वहीं से motivation लिया होगा। Quran में अय्यूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा आता है, अय्यूब अलैहिस्सलाम का, और इनकी बीमारी काफ़ी लंबी थी, पता है ना। ये बीमार पड़े सेवेंटी की एज में, और इब्ने कसीर कहते हैं कि सत्रह साल बीमार थे, लेकिन कोई मिलने आता था तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और बीमारी ऐसी कि लोग शहर के बाहर छोड़ के आएंगे कि इन्फेक्शन होगा। सोशल डिस्टेंसिंग इतना दूर, हमारे यहाँ तो दो फीट का तीन फीट का सोशल डिस्टेंसिंग चल रहा है आजकल, दो गज। वो सोशल डिस्टेंसिंग ऐसा था कि उनको गांव के बाहर छोड़ के आ गए लोग। लेकिन कोई मिलने जाता तो कहते थे कि इंशाल्लाह मैं अच्छा हो जाऊंगा। फिर एटी सेवन की एज में अच्छे भी हो गए। ये motivation होता है। आज ज़ुकाम वुकाम होता है तो हम मायूस हो जाते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। हमारे घर में अगर कोई बीमार होता है माँ बाप, तो आज हम खिदमत करने के लिए तैयार नहीं होते। अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी इनकी खिदमत करती, सब छोड़ के चले गए लेकिन बीवी छोड़ के नहीं गई। अगर वो वाक़या पढ़ेंगे तो आंखों में आंसू आ जाएंगे। और वो नबी जिसको अल्लाह ने जवानी में और बुढ़ापे के दस साल में इतनी माल दौलत, फार्म हाउसेस, खेत, बच्चे, महल, रहने के लिए सारी सहूलतें दी थी, कौम का बड़ा आदमी था और नबी थे।
और जब सब चला गया तो रिश्तेदार छोड़ के चले गए, औलाद छोड़ के चले गए, लेकिन बीवी साथ में रही, उनको गुसल देती थी सत्रह साल तक। फॉर सेवनटीन ईयर्स एक औरत अपने शौहर की खिदमत करती है। ये हमारे लिए motivation है। और motivation ये है कि इसमें वजह भी है कि क्यों खिदमत करती थी। कहती है कि जब अच्छे दिन थे तब तुमने मुझे बहुत इज्जत से रखा, आज तुमको अल्लाह ने आजमाया है तो मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगी। Look at the motivation. किसी के साथ वफादारी याद रखकर उसको छोड़ के नहीं भागना, ये भी motivation है। सूरह यूसुफ की कहानी शुरू होती है इस आयत से कि हम तुमको खूबसूरत कहानियाँ सुनाते हैं। अल्लाह ने इन कहानियों के अंदर जो motivation रखा है उसको अल्लाह ने खूबसूरत कहा है। क्या खूबसूरती है इसमें? वो बेचारे यूसुफ अलैहिस्सलाम छोटी सी उम्र में अपने घर वालों से अलग हो गए, क्या motivation है? वो अयूब अलैहिस्सलाम सत्रह साल बीमार रहे, क्या motivation है? याकूब अलैहिस्सलाम रो रो के अंधे हो गए, क्या motivation है? इस्माइल अलैहिस्सलाम को इब्राहिम अलैहिस्सलाम रेगिस्तान में छोड़ के चले गए, क्या motivation है? Motivation इनके सबक में है, सब्र का motivation है कि इनको तुमसे ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची फिर भी ये जमे रहे, लगे रहे, ये motivation है। जब मैंने नई नई दाढ़ी रखी थी ना, उससे पहले मैं काफ़ी मॉडर्न था, लेकिन जब अल्लाह ने तौफीक दी मैंने दाढ़ी रखी तो मुझे थोड़ा सा लगने लगा कि अब सोसाइटी में जब मैं जाऊं किसी की शादी में तो लोग क्या कहेंगे। ये आता है अगर कोई लड़की मॉडर्न है और अचानक से बुरखा पहनना शुरू कर देती है, हिजाब का एहतमाम करती है, तो उसको भी एक डर लगता है कि लोग क्या कहेंगे। दीन पे जब चलना शुरू करते हैं ना तो उस वक्त motivation की ज़रूरत होती है, आपको पता है। इसीलिए आप देखोगे जब Quran नाजिल होना शुरू हुआ, पहली सूरत कौन सी नाजिल हुई? सूरह इकरा। उसके बाद एक अरसे तक, कुछ दिनों तक Quran नाजिल नहीं हुआ, फिर सूरह मुदस्सिर, सूरह मुज़म्मिल नाजिल हुई। अगर आप इन दो सूरतों का तर्जुमा पढ़ेंगे तो आपको महसूस होगा कि अल्लाह ताला सब्र का motivation देते हैं। Don't give up, सब्र करते रहो। पता चला कि Quran से ज़्यादा खूबसूरत motivation कुछ नहीं है। Quran में ढेर सारे किस्से, one third Quran stories of motivation है। क्या बात है, आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी हमको क्यों सुनाई जा रही? मोटिवेट करने के लिए कि आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा कर ली, तुम भी कर लो, motivation है। इन अल्लाह मा साबिरीन, motivation है। इतनी सारी ढेर सारी आयतें Quran की motivation है। तो मैं कह रहा था कि जब मैंने नया नया दाढ़ी रखी और जब दीनदार हो गया तो मुझे लगता था लोग अब क्या कहेंगे। एक दफ़ा मस्जिद पे एक बड़े मियाँ के साथ मैं बात कर रहा था, तो क्या निसार भाई परेशान हो? मैंने कहा कि हाँ शेख, ज़रा सा अभी हमारे Family में शादी आ रही है, अब गांव जाना है, दाढ़ी वाड़ी रखा हूँ मैं, तो थोड़ा सा लगता है कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि लोग मुझे थिएटरों में देखते थे पहले, मोटरसाइकिलों पे देखते थे, थोड़ा चेंज हो गया हूँ मैं।
तो मुझे कहते वो लोटस देखो, कमल, कमल का फूल होता है ना, वो लोटस देख। मतलब क्या है? वो सफ़ेद है कीचड़ के अंदर, काला होता है कीचड़ के अंदर भी वो सफ़ेद है। तू कीचड़ के पास खड़े रहेगा, किसी ने पत्थर मारेगा तो तेरे कपड़े खराब हो गए, लेकिन वो ज़िंदगी भर लोटस वहीं रहता है, उसको अल्लाह ख़राब नहीं होने देता है, सफ़ेद रहता है कीचड़ के अंदर, क्योंकि अल्लाह ने उसकी सफ़ेदी बरकरार रखी है। अगर तू दीन पे है, अल्लाह तेरी सफ़ेदी भी बरकरार रखेगा, डोंट वरी। उसने लोटस के ज़रिए मुझे मोटिवेट किया कि अल्लाह की मखलूक कितनी सारी है, देखो सबको अल्लाह हिफाजत से रखता है ना, तुमको भी रखेगा। तो मालूम ये हुआ कि हमारे आसपास में जो motivation से, जो किताबों के ज़रिए जो motivation मिलता है वो ज़बरदस्त होता है। रियल लाइफ में ऐसे ऐसे लोगों को मैंने देखा हूँ क्राइसिस से बाहर आते हुए, ये खुद लोगों के लिए motivation बनते हैं। ये खुद, हम तो motivation की तलाश करते हैं, ये खुद लोगों के लिए motivation बनते हैं कि जब ये बात करते हैं तो हमें उनके साथ रहने की हिम्मत आती है। देखो Quran के अंदर एक motivational आयत है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, indeed in the messenger is the best example for you to follow. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तुम्हारे लिए इत्तबा करने के लिए, motivation के लिए बेहतरीन एग्जाम्पल है। सहाबा किराम ने इसको समझ लिया अच्छी तरीके से। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब जंग होती थी और वॉरियर्स की आंखें लाल हो जाती थी, शिद्दत की लड़ाई जब होती थी, तो हम लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार के पीछे खड़े रहते थे, रसूलुल्लाह आगे रहते थे। He used to be our motivator सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी जो लीडर होता है, motivation, मोटिवेट करने वाला आदमी सक्सेसफुल लीडर बनता है, चाहे वो फैमिली का हेड हो, चाहे वो क्लास की टीचर हो, चाहे वो कोई ऑफिस का मैनेजर हो, अगर वो मोटिवेट करता है तो वो लीडर बनता है। लोग उसके साथ रहेंगे, लोग उसके साथ अपने आप को सिक्योर महसूस करेंगे। Emotional security, physical security, financial security, motivation ये तीन चीज़ के लिए यही होता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सहाबा किराम कहते हैं कि हम नबी के पीछे रहते थे, यानी नबी सबसे आगे रहते थे। मदीना का एक वाक़या है, बुखारी शरीफ की हदीस है कि सहाबा कहते हैं कि एक बार बड़े धमाके की आवाज़ रात को सुनाई दी, पूरा मदीना डर गया कि इतनी ज़बरदस्त आवाज़ कैसे आई। लोग घर के बाहर आए डरे हुए, एक दूसरे को देख रहे कि भाई आपने भी आवाज़ सुनी? हाँ हमने भी सुनी। ये आवाज़ कहाँ से आई? कहते कि चलो जाकर देखते हैं। देखते तो है, कौन जाएगा, सब मिलके, तुम चलो तुम चलो, कौन जाएगा देखने के लिए आवाज़ काहे की थी। इतने में हमने देखा कि अंधेरे में एक घोड़े पे एक सवार दौड़ता दौड़ता हमारे तरफ आ रहा है।
अंधेरे में कौन है? एक तो धमाकेदार आवाज़, सब डरे हुए, कौन आ रहा है? वो शख्सियत जब करीब आई, पता चला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बगैर लगाम के घोड़े पे बैठकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले गए देखने के लिए कि आवाज़ कहाँ से आई। Motivation, he was a motivator. ये मोटिवेटर थे। हमारे motivation क्या है? सुपरमैन, बैटमैन, ये 25 माले पे से कूद सकते तो क्या हम हाई जंप नहीं कर सकते, लो जंप नहीं कर सकते? ये हमारा motivation है। रियल motivation अल्लाह की किताब में। इसीलिए मैंने कहा कि divine motivation is very fruitful. सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि अजमईन ये Quran बहुत पढ़ा करते थे, इसलिए मोटिवेटेड रहते थे। जैसे हमारे हमारा जो दिल है ना, इसको भी motivation की ज़रूरत पड़ती है, आपको पता है। जैसे हमारी बैटरी है, मोबाइल की बैटरी को रिचार्ज करना पड़ता है ना, वैसे हमारे motivation को भी रिचार्ज करना पड़ता है। इसीलिए Quran ज़्यादा पढ़ने वाले लोगों के कैरेक्टर ज़्यादा अच्छे रहते हैं। ये बहादुर होते हैं, ये जेनरस होते हैं, क्राइसिस में ये हिम्मत नहीं हारते हैं, ये बहादुरी से खड़े रहते हैं। अगर गिर गए तो फिर खड़े हो जाते, चाहे बिजनेस में, चाहे बीमारी में, चाहे ख़ानदान में कोई नुकसान हुआ, डिवोर्स हुआ, कुछ भी हुआ, ये मायूस नहीं होते, ये फिर खड़े हो जाते हैं, अपनी सल्तनत फिर बनाते हैं, क्योंकि ये Quran पढ़ते हैं। Quran से ज़्यादा motivation कुछ नहीं हो सकता। इस उम्र में हम हिस्ट्री, जोग्राफ़ी पढ़ते हैं, कुछ लोग नॉवेल्स पढ़ते हैं, कुछ लोग फिल्में देखते हैं, Quran पढ़ने की तौफीक नहीं होती है। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अगर किसी दिन आपको Quran पढ़ने की तौफीक एक दिन भी नहीं हुई, यानी अगर आपने एक दिन Quran पढ़ने को मिस किया, तो you are an unfortunate person, आप बदकिस्मत हैं। Quran पढ़ना ये भी तौफीक है। मिस कर दिया, means Allah did not wanted you to recite Quran, तभी तो आपको तौफीक नहीं हुई ना। अल्लाह चाहता तो आपको मिल जाती है, अरे यार Quran पढ़ो, एक दिन पढ़ते, चार दिन नहीं पढ़ते, रमज़ान में पढ़ते, साल भर नहीं पढ़ते, तो अल्लाह ताला तौफीक नहीं दी तो उसका अफसोस होना चाहिए कि आज मैंने Quran नहीं पढ़ा, अल्लाह ने आज मुझे तौफीक नहीं दी, आज मेरी फजर छूट गई, आज अल्लाह ने मुझे मुसल्ले पे खड़ा नहीं रखा। ये motivation होता है, टोटली डिपेंडेंट अपॉन अल्लाह। जो लोग अल्लाह पर भरोसा करते हैं, तकलीफ़ में डिफ़िकल्टीज किसी भी किस्म की होती है, अल्लाह उनका मोटिवेटर होता है। अल्लाह की बातें, अल्लाह की अंबिया की कहानियाँ, ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें ये इनके लिए motivation होता है। इतने सारे वाक़ियत सलफ़ के हैं। आप देख लीजिए इमाम बुखारी, इमाम बुखारी ने सही बुखारी को कंपाइल करने में कितना साल लगाया पता है? अठारह साल। अठारह साल कंपाइलेशन और हदीस की ऑथेंटिसिटी परखने में उनको अठारह साल लगा।
ये motivation क्या था इनका? इनको वो ख्वाब आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के आसपास में मक्खियाँ घूम रही है तो ये मक्खियाँ उड़ा रहे। किसी बुज़ुर्ग को पूछा उस ज़माने के, तो कहा कि तुम अल्लाह के रसूल की हदीसों को, सही हदीसों का ज़ख़ीरा जमा करोगे। ये ख्वाब की ताबीर की। तो आगे चलकर उन्होंने कारनामा किया। इमाम बुखारी का motivation क्या था? एक जज्बा था कि इतनी सारी मौजू हदीसें, झूठी हदीसें मार्केट में घूम रही है, चलो हम मेहनत करते हो। तो एक motivation था लोगों की आखिरत के लिए। उनके पास तो थी सही हदीस है, लेकिन लोगों की फ़िक्र करना। तो मोटिवेटर जो होता है या motivation कहाँ से आता है? लोगों की फ़िक्र करने से। जो लोगों की फ़िक्र करता है वो खुद मोटिवेट हो जाता है, उसको फिर किसी की मोहताजी नहीं होती, उसको कोई यूट्यूब के लेक्चर की ज़रूरत नहीं होती है। मेरे क्लास में एक बच्चा था, उसके वालिद साहब दर्जी थे और वो पिक्चर देखता नहीं था, हमारे साथ क्रिकेट खेलने नहीं आता था, पढ़ते रहता था। मैं बोला यार तू इतना स्टडीज़ करता है? बोला निसार मैं अगर पढ़ाई अच्छी करूँगा ना, मेरे फादर दर्जी है, मेरे तीन छोटे छोटे भाई और एक बहन है, अगर मैं एवरेज स्टूडेंट रहा तो फ़ायदा नहीं है। I want to help my father by becoming a topper और मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी तो मैं फ़ॉरेन जा सकूँगा। आज वो अमेरिका में है। उसका motivation क्या था? He wanted to help his father. कभी कभी किसी और को मदद करने की वजह से हमारी हिम्मत अफजाई हो जाती है। हमारे आसपास में कोई कमज़ोर आदमी रहता है, हमारे घर में हमारे ग्रैंडफादर है, हमारी ग्रैंड मदर है, नानी है, बीमार है, बिस्तर पे लेटे हैं, कोई पानी लाकर पिलाएगा तो पिएगी बेचारे ने, वरना आवाज़ देता है कोई सुनने वाला नहीं, सब व्हाट्सएप पे बिजी है। उसमें अगर आप खिदमत करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी जवानी और आपके बुढ़ापे में आपको किसी का मोहताज इंशाअल्लाह नहीं करेगा। ये motivation होता है, किसी की मदद करने से motivation आता है। वो फाहिशा औरत ने प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया तो अल्लाह ने उसको जन्नत में एंट्री करा दी। वो motivation का किस्सा हमारे लिए कि किसी की मदद करेंगे। This is real motivation. भाई motivation खाली दुनिया की कामयाबी के लिए थोड़ी होती है, एक आदमी की पर्सनैलिटी बनती है motivation के ज़रिए। Everybody want smart personality, right? अब स्मार्टनेस का डेफिनेशन हमारे ज़माने में तो बदल गया है ना यार। हमारा मोटिवेटर कौन है स्मार्ट? फलाना खान, ढिमका खान, हाँ वो हीरो गॉगल्स पहनता है, चार लड़कियां साथ में है, वो फरारी में घूमता है, बीएमडब्ल्यू से उतरता है, वो महंगे महंगे ब्रांडेड कपड़े पहनता है, वो हमारा motivation है। स्कूल में एक सर्वे हुआ था, इंडियन स्कूल में, फिफ्थ स्टैंडर्ड प्राइमरी के बच्चों का, फोर्थ फिफ्थ, क्या बनना चाहते हो बड़े होके? फिल्म स्टार। क्यों? फेमस पर्सनालिटी। एक बोलता है sports. Majority of the students का motivation यहीं से, फिल्म स्टार्स, स्पोर्ट्स पीपल। क्यों भाई?
ये कितने मशहूर है, ये कितने पैसे वाले, तो ये motivation होता है, आर्टिफिशियल motivation. लोगों को करियर ऐसे पसंद है जिसमें शोहरत आती है, लोगों को ऐसे करियर पसंद आ जाते हैं जिसमें दौलत होती है, लोगों को ऐसे करियर पसंद है जिसमें औरतें होती है, गर्लफ्रेंड्स, अफेयर्स, फैन फॉलोइंग, क्या है ये? ये डीमोटिवेशनल फैक्टर्स होता है एक्चुअली रियलिटी में। तो जो खुद मोटिवेटर होता है वो गलत चीज़ों से कभी भी मोटिवेट नहीं होगा, वो हमेशा उसको पता है कि motivation कहाँ से लेना है। इसीलिए मैंने कहा कि जो Quran ज़्यादा पढ़ता है वो कामयाब होता है। आपको पता है जितने भी मुहद्दिस है, जितने भी बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं, जितने भी उस ज़माने में दाई रहते थे, ये सब Quran के हाफिज़ होते थे। हमारे आज के ज़माने में कितने ब्रदर्स को Quran आता है, हिफ्ज़ आता है? बहुत कम लोग हिफ्ज़ करते हैं। Quran का हिफ्ज़ करना ये खुद एक motivation होता है, पता आपको, एक कॉन्फिडेंस आता है। अभी हमारे रिश्तेदार में एक बच्चे ने एसएससी में 92 लेकर आया कैम्ब्रिज, उसने उसी साल Quran का हिफ्ज़ भी किया। वल्लाही Quran का हिफ्ज़ करते करते आप 92 लेकर आते हो, टॉपर बन जाते हो। दूसरे बच्चे तो ऐसे है कि घर में मैयत होती है तो उसकी माँ बोलती है बेटा तू जनाजे में मत जाना, तेरी एग्ज़ाम है। और यहाँ तो Quran का हिफ्ज़ करता है और मोटिवेट हो जाता है यार, टॉप आ जाता है। क्या वजह है? अल्लाह का दीन सीखने में तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं होगा, बल्कि तुम्हारा कैरेक्टर अच्छा बनेगा। तो लोग तुमको देखकर मोटिवेट होंगे, बेटा उस वो भाई के साथ रहना, शादी में जाएंगे ना उसके साथ बैठा, उन लोगों के साथ मत बैठना। क्यों? अब ये motivation हो गया कि ये तुम्हारे लिए motivation है, वो नहीं। कैरेक्टर, Quran का कैरेक्टर होता है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जितनी भी सुन्नत नबवी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी सुन्नतें हैं, ये तमाम सुन्नतें Quran के अंदर है कहीं ना कहीं। यानी पूरी ज़िंदगी, पूरा कैरेक्टर उनका Quran पे था। अब हमारा कैरेक्टर अगर देखना है तो हम कितनी Quran की आयतों पे अमल करते हैं, that's it. अगर आप 25 आयतों पे अमल करते हो तो 25 आयत जितना आपका कैरेक्टर है Quran का, सो सिंपल। तो मालूम ये हुआ कि motivation एसेंशियल है, ऐसा नहीं कि motivation की ज़रूरत नहीं है, लेकिन source of motivation should be correctly chosen. Doctor क्यों बनना है? लोग डॉक्टर साहब, लोग साहब बोलते हैं इसलिए हमको डॉक्टर बनना है, ये कोई motivation हुआ यार? IT engineer क्यों बनना है? अमेरिका में बहुत सैलरी है, ये सैलरी की वजह से motivation हुआ, ये सैलरी से motivation यूजलेस, टेम्परेरी। कल के उठ के IT engineer बन भी जाएगा, लेकिन is not happy with this profession. I have seen many people, मैंने कई IT engineers को देखा, 1.5 लाख 2 लाख की सैलरी है लेकिन खुश नहीं है। भाई क्यों? अरे यार यहाँ तो 50,000 की सैलरी मिल जाए तो अल्लाह को सजदा शुक्र करेंगे, 1.5 लाख की सैलरी मज़ा नहीं आता काम में, तो फिर लिया क्यों? गलत मोटिवेट हो गया था ना, सैलरी देख कर लिया। पैसा तो आता है, खुशियाँ नहीं आएगी। Motivation should be on reality.
सही जगह से सही लोगों से मोटिवेट होना चाहिए। हम जब कॉलेज में गए तो कॉलेज का पहला दिन होता है ना, एक सर आकर motivational lecture देता है। हर कॉलेज में एक प्रोफेसर अपॉइंट होता है, पहले दिन लेक्चर। तो हमने उस वक्त साइंस लिया था, तो साइंस का प्रोफेसर आया ऐसे, और हमारे क्लास में 65 स्टूडेंट्स हैं, तो बीएससी हमारे 65 स्टूडेंट्स हैं। तो वो प्रोफेसर कहता है, this is the most frustrated batch of the college, who does not agree raise your hand. किसी ने हाथ नहीं उठाया, एवरीबडी अग्रीड। बोला कुछ पता चला आपको? आप लोगों को जब आपने साइंस लिया इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, ट्वेल्थ में आपके परसेंटेज अच्छे थे, and each one of you wanted to get admission either in medical science और इंजीनियरिंग, लेकिन अफसोस की इतनी सीट्स नहीं है, तो खाली जो मलाई मलाई होती है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में उनको एडमिशन मिलता है, बाकी सब बीएससी करते हो। इतनी मेहनतें करने के बाद, कोचिंग क्लासेस में इतने पैसा खर्चा करने के बाद आप बीएससी करेंगे, आपका तो फ्यूचर अनसर्टन है। तो ये उन्होंने कहा कि because you took motivation from wrong side, आपको मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए था कि ज़रूरी नहीं कि हर स्टूडेंट डॉक्टर ही बन सकता है, इंजीनियर बन सकता है। आज तो कितने सारे करियर्स आ चुके हैं। मैं जब आपकी एज में था तो करियर्स बहुत कम थे, खाली चार या पांच किस्म की इंजीनियरिंग थी। ये टेक्नोलॉजी, आईटी इंजीनियरिंग तो कंप्यूटर्स तो था भी नहीं, बस बहुत कम करियर थे। बाकी क्या नौकरी करो, क्लर्क बनो, सेल्समैन बनो, ऐसा था। तो हम लोग कंफ्यूज रहते थे कि क्या ले, एडमिशन कैसे मिलेगा, वी वर कंफ्यूज। आज भी अगर मैं स्टूडेंट हूं तो आज भी मैं कंफ्यूज हो जाऊंगा, इतने सारे करियर है, कौन सा करियर चूज करूं, आज भी कंफ्यूज है, क्योंकि हम लोगों को पता ही नहीं है ना कि motivation कहां से लेने का कुछ बनने के लिए, और कोई सिखाता भी नहीं है, क्योंकि हमारी बीएससी की टीचर को भी एक दिन बेचारी कोई डॉक्टर इंजीनियर बनना था तो परसेंटेज नहीं मिला तो टीचर बन गई, तो वो खुद ही डिमोरलाइज्ड है, तो वो क्या हमको मोटिवेट करेगी। तो मालूम ये हुआ कि जब लाइफ की रियलिटी को हम देखते हैं, वो रियलिटी खुद motivation का एक फैक्टर बन जाता है। तो हमारे स्कूल में फाइव डिवीजन थी टेंथ स्टैंडर्ड की, फाइव डिवीजन, हर क्लास में पैंतालीस बच्चे यानी ढाई सौ बच्चे थे, और रेस लगती थी कि स्कूल में फर्स्ट कौन आएगा। ग्रेड्स नहीं आते थे, एक्चुअली मार्क्स आते थे। टीचर बोलती थी ये लड़का फर्स्ट आएगा, एवरीबडी वाज बैंकिंग, जैसे कि रेस का घोड़ा है, चलो शरत लगाओ ये फर्स्ट आएगा, वो बोलती वो फर्स्ट आएगा, ऐसे रेस के घोड़े के ऊपर जैसे बैटिंग होती है ना वैसे लगती थी कि स्कूल में ये फर्स्ट आएगा, वो फर्स्ट आएगा, ये फर्स्ट आएगा, वो फर्स्ट आएगा, ऐसे बैटिंग लगती थी। फर्स्ट आ गया, दूसरे बच्चे तू तो बेकार है, माँ बाप का पैसा वेस्ट करता है, ऐसा डिमोटिवेशन, पूरा डिमोटिवेशन।
वो लड़का फेल हुआ और टीचर ने बोला मैंने बोला था ना तू फेल होगा। अब उसमें कहाँ से हिम्मत आ गई कि बोलते मैम मैं तो खाली हिस्ट्री ज्योग्राफी में फेल हुआ, आपका डिवोर्स हुआ, आप शादी में फेल हुए, वो हमारे फादर है वो बिजनेस में फेल हुए, दुनिया में सभी लोग फेल होते हैं मैम, खाली टॉपर्स को ही तुम welcome चालिया बजाओगे तो बाकी सबका क्या होगा। That was a motivation. आगे चलकर उस लड़के ने गैराज गैरेज खोला गाड़ी रिपेयरिंग करने का। हालांकि क्लासमेट से तो मिलते रहते हैं ना, आज तो फेसबुक पे ढूंढ लेते हैं हम लोग। उसने अपना गैरेज खोला, गैरेज, और उस गैरेज में नौकरी मांगने के लिए वो लड़का है जो स्कूल में टॉप आया था, साहब नौकरी दो, अरे ये तो मेरे साथ पढ़ता था, अब ये साहब हो गया, ये नौकरी पे आ गया। You see क्या हो गया? तो पता चला कि motivation भी एक चीज़ होती है, I agree, लेकिन motivation सही जगह से लेना चाहिए। ये नहीं कि बस मायूस हो गए, ये नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है, I am not so handsome, ये वो। इस पर भी हम इंशाल्लाह अगले एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं कि the concept of smartness, the concept of good looks, ये हम अगले एपिसोड में डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल अगर आपके समझ में आ गया कि motivation का रास्ता सही, इसीलिए मैंने दो एपिसोड लिए motivation के ऊपर। हमारी पूरी दुनिया motivation पे रहती है यार, हमारा करियर, हमारी शादियां, हमारे इवेंट्स, ये सारी चीज़ें motivation पे डिपेंड है। कोई अगर हमको आकर कहे तो हम मोटिवेट होते हैं, किसी का लेक्चर सुनेंगे तो नमाज का शौक़ होता है, कोई ज़बरदस्ती से उठाएगा तो रोते रोते नमाज पढ़ते फजर की, आधे नींद में आधे जाके सो जाते हैं। काम करने जाते हैं जवान लोग, दिलचस्पी नहीं है कमाई में, ऐसे ही बैठते, सवेरे होती शाम होती, पहली तारीख का इंतज़ार करते, सैलरी कब आएगी, कोई motivation नहीं है, इसलिए कि उन्होंने motivation सही जगह से लिया नहीं। आइडियल्स रॉन्ग हो गए, हीरोज़ रॉन्ग हो गए, तो motivation का फैक्टर खुद डीमोटिवेशन हो गया। इसीलिए बी वेरी केयरफुल कि आप motivation कहाँ से लगते हो। बस यहाँ ये सबक हमारा ख़त्म होता है। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में हम the concept of smart looks के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले कि हम अगले एपिसोड में जाएंगे, don't forget to subscribe our channel. आप आप सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारे प्योर, ऑथेंटिक और रियल motivational वीडियोस आपको देखने मिलेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अल्हम्दुलिल्लाह, इस एपिसोड को बनाने में हमारे एक दीनी भाई ने पूरा ताउन किया है। अल्लाह इसे उनके और उनकी पूरी Family के लिए सदक़े जारिया बनाए, आमीन। आप भी ऐसे वीडियो या सीरीज को स्पॉन्सर करने के लिए कॉल करें 9588888826 पर। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।